स्पी को ग्यावन्द सब्दे हुए निस्पक्ष जाज की मांग आरोपियों पर की जारी कारवाही विवेक सुकला तनैस्री ग्यानेद प्रशाद सुकला निवासी बोदा बाग आनन्द नगर रीवा थाना विसु विद्याला जिला रीवा मद्प्रदेश के निवासी हैं एक मार्च दोहजारी किस को प्रार्थी का पुत्र रात्रे नाव बजे संदड़िया होटल नए बस स्टैंड से अपने घर आनन्द नगर की ओजा रहा था प्रार्थी के पुत्र की बुलट अच्छानक खराब हो गई और स्टार्ट नहीं हो रही थी तो अन्य साथ ही जो दो पहिया पलसर लिये थे उससे बुलट को टोचर्थ करके खीच रहे थे दोनों वहां धीरे धीरे चल रहे थे जैसे ही सुभास चौक के पास पहुचे तो थाना प्रभारी अमहिया स्री सीवा अग्रवास सुभास चौक के पास अपने अन्य पुलिस वालों के साथ आ गए जैसे ही थाना प्रभारी वहां पहुचे और लड़कों को रुखवाने लगे और तंटे से मारपीट करने लगे तो पलसर में बैठे लड़के डर के कारण भाग गये प्रार्थी का पुत्र जो बुलट में था वो वही पर रुख गया और धाना प्रभारी अमहिया ने उसके साथ बिना किसी पुछ ताज किये मारपीट करने लगे तथा अन्य पुलिस वाले भी मारपीट करने लगे प्रार्थी के पुत्र ने मारपीड का कारण पूछा तो पुलिस वालों ने कुछ नहीं बोला और बल पूर्वक बिना किसी अपराथ के थाना ले गए और वहाँ पर भी पुत्र के साथ गंभीर रूप से मारपीड किया और बुलट मोटर साइकल में भी पुलिस वालों ने तोड़ फोड़ किया वा प्रार्थी के पुत्र का मोबाइल तोड़ लिया तथा विवेक सुकला के हाथ का ब्रेसलेट भी छीन लिया तथा पर्स में रखा पैसा भी छीन लिया प्रार्थी के पुत्र तो बोले की बुलट को अने पाइक से टोचन क्यों किये थे प्रियाग एक्स्प्रेस ने उसके लिए रीवा से रोहित पाटिल की खास रेपोर्ट तो बीच में हमारा भतीजा विवेख शुकलाद वारा संदरिया होटल से घर जा रहा था उसके गाली के पिर्टोर खतम हो गया तो वो टोचन करके सिरमच रहा से आनन नगल के और जा रहा था उसी विस अमहिया थाना पर भारी स्टाफ सहीद उसकी गाली रोके और गाली में लात मारती गई तो गाली उसकी गिर गई गाली गिरने के बाद उसको बेरहम से पिटाई की गई उतना मारा गया उसके बाद थाना ले जाके मारा गया और वह जाके बिहोस हो गया उसके पर जाना पेवादी दिजारा पीसी अरवाइन से एस्पाल ले जाया गया, वहाँ भर्की किया गया लेकिन अस्पाल ने इतना जादा दबाव बना दिया गया कि आप यह थी सेडिय कूर बहुत जादा परिसान हैं इसी मामले में हम एसकी साहब को पा गयापन देने आये थे क कि इसमें हमको जांच चाहिए और तत्काल निलंबच चाहिए तुमार पेट की बजय क्या थी कोई बजय नहीं थी सिर्फ उन्हों ने बोला कि गारी का पिट्रोल खताम हो गया सा तो गारी कैसे जाए बिना तोचन रहा है और मतलब हद हो गई सार मतलब क्या किया जाए एस प सब्सक्राइब करेंगी जो दोसी पाए जाएगा उसके खिलाब करवाही की जाएगी मेरा नाम पंकर शुकला है